नमस्कार दोस्तों, हर्शित दिवेदी एजुकेशन में आपका स्वागत है, मेरा नाम है विनीत सागर चैनीज मीडिया ने ये क्लेम किया है कि उधर के साइंटिस्ट सूपर काउस को क्लोन किया है जो अपनी लाइफटेम में एक लाख लिटर तक दे सकते तो लाइफटेम में एक लाख लिटर या फिर हंडर्ड टरन्स का मतलब होता है कि एक साल में ये जो सूपर काउस है करीब 18 टरन्स ओफ मिल्क का यिल्ड दे सकते है तो अब युसी बात है दोस्तों चाइनीज डैरी इंडस्ट्री के लिए ये बेसिकली एक रेवलूशनरी अचीवमेंट है तो ये अचीवमेंट हुआ है नोर्थ वेस्ट युनिवरसिटी ओफ अग्रिकल्चरल और फोरस्ट्री साइंस और टेक्नोलोजी इन निंग्जिया रीजियन आफ चाइना तो जैसे मैंने आपको बोला साइन्टिस्ट ने इन सूपर काउस को क्लोन करके बनाया है तो कौन सा ब्रीट से क्लोन किया है वो है हॉल्स्टेन फ्राइजियन ब्रीड ओफ नेथरलंस तो यह हॉल्स्टेन फ्राइजियन ब्रीड को क्लोन करके अलड़ी इनोंने थ्री काफ्स को जनम दिया है वैसे यह क्लोनिंग प्रोसेस कोई नहीं बात नहीं है आपने सुना ही होगा वैसे क्लोनिंग क्या होता है कौन-कौन से टाइप्स ओफ क्लोनिंग है वो हम डीटेल में डिसकस करेंगे वैसे देखा जाएगा तो बहुत सारे कंट्रीज में फार्मर्स क्या करते है क्लोन अनिमल्स को कन्वेंशनल अनिमल्स के साथ ब्रीड करते है बेसिकली उनके इसाब से नएने ट्रेंट्स को डवलप करने के लिए किसके लिए डिसीस रसिस्टेंस के लिए हाई मिल्क प्रोडुक्शन के लिए एक्सटर एक्सटर अगर चाइना की बात किया जाए पिछले कुछ सालों में क्लोनिंग प्रोसस में उन्होंने सिक्निफिकन प्रोग्रस अचीव किया है अपने शायद सुनाओगा लास्ट येर एक चाइनिज अनिमल क्लोनिंग कंपिनी दुनिया का पहला क्लोन आर्टिक वूल्फ को क्रियेट किया था और 2017 में चाइनिज साइन्टिस्ट ने ये क्लेम किया था कि उन्होंने एक क्लोन क्याटिल को प्रोडूस किया है जिनका इंक्रीस्ट रसिस्टेंस है तोवर्ट्स बोवेन टूबर कॉलोसिस वैसे बोवेन का मतलब होता है relating to cactyl So what is cloning? cloning का मतलब होता है to make identical copies basically cloning is a process जिसमें clones produce होता है clones का मतलब क्या होता है clones are organisms that are exact genetic copies every single bit of their DNA is identical तो एक particular organism का exact genetic copy जो होता है उसे clone बोल सकते है दोनों organisms के every single bit of DNA identical होगा clones naturally भी हो सकता है जो identical twins रहता है ना दोस्तों it is one of many examples naturally ही नहीं artificially भी cloning किया जा सकता है So how is cloning done? वो हम discuss करेंगे देखें आप ऐसे काई लोग cloning के बारे में पहली बार सुना होगा के एक cloned sheep का जनम हो यह है दोस्तों Dolly the sheep the first ever cloned animal in the world 6th July 1996 से 14th February 2003 तक she was alive तो एक organism का exact genetic copy create करने के लिए दो तरीके दोस्तों One is artificial embryo twinning Second is somatic cell nuclear transfer दोनों में क्या-क्या process होते है वो हम discuss करेंगे No.1 artificial embryo twinning Artificial embryo twinning में जो natural process होता है उसी को mimic किया जाता है artificially जैसे कि identical twins वाला case में होता है देखे naturally identical twins कैसे पैदा होता है यह अपने biology में पढ़ा होगा briefly में बता देता हो पहले sperm and egg का fusion होता है basically egg fertilize हो जाता है अब fertilized egg से क्या बनता है embryo बनता है अब identical twins वाला case में क्या होता है यह जो embryo है वो दो half में split होता है और यह जो दोनों half of embryo है वो अपने आप develop होता है into complete individuals तो egg fetalist egg से develop होने की वज़े से दोनों जो individuals होगा वो genetically identical होगा these are identical twins तो artificial embryo twinning में भी same approach follow होता है but the difference is natural process शरीर का अंदर होता है whereas artificial process शरीर के बाहर basically एक petri dish में petri dish मतलब क्या होता है दोस्तों आपने laboratories बगरा में देखा होगा इस तरह के जो छोटे छोटे dishes रहता है जिसके अंदर reactions बगरा करवाते है उसे petri dish बोलते हैं दोस्तों तो basically जो artificial embryo twinning है ये petri dish के अंदर होता है basically एक very early embryo को collect किया जाएगा उसे artificially separate किया जाएगा इसके बाद उसे एक petri dish में develop होने के लिए छोड़ दिया जाएगा जब वो embryo थोड़ा बोध develop होगा तो उसे एक सरगेट मतलब क्या होता है ये तो आपको पताई हो अगा तो basically सरगेट मतल वो मतल होता है दूसरे का बच्चे को अपने pet में जो पालते हैं जैसे कि सरगेसी के बार में अपने सुनाओगा जब एक lady बच्चे को carry नहीं कर पाता है या उनके uterus में कुछ problem है तो वो सरगेसी adopt कर सकता है basically spam and egg का fusion के बाद basically fitless egg को एक सरगेट मतल का uterus के अंदर place कर सकता है नौ महीने वो बच्चे को पालेगा जैसे delivery हो जाएगा बच्चे को father and mother को hand or किया जाएगा ठीक है यह होता है सरगसी basically तो एक सरगेट मतल का पेट के अंदर uterus के अंदर ये embryo को छोड़ दिया जाएगा ठीक है आप देखिए ये जो embryos है same fertilized egg से आता है इसलिए जो बच्चा पईदा होगा वो genetically identical होगा तो खोल मिला के ये है दोस्तों artificial embryo twinning में वही natural process ही होता है बस artificially उसे किया जाता है ठीक है अगला है somatic cell nuclear transfer SCNT इसे simply nuclear transfer भी बोलते है दोस्तों it uses a different approach than artificial embryo twinning अब देखें दोस्तों somatic cell nuclear transfer से भी 100% एक cloned individual मिल जाएगा पर इसमें जो process use होता है वो थोड़ा सा अलग है वैसे this was the method used to create doly the sheep doly the sheep का cloning basically somatic cell nuclear transfer से ही हुआ था now क्या है SCNT तो सबसे पहले somatic cell क्या है ये समझते है दोस्तों ये somatic cell is any cell in the body other than sperm and egg तो basically हमारे शरीर के अंदर जो reproductive cells है या फिर germ cells है उसे छोड़के दूसरे जितने cells है उसे आप somatic cell बोल सकते हैं ठीक है in mammals every somatic cell has two complete sets of chromosomes whereas the germ cells have only one complete set देखिए ये भी आपको पता ही होगा basic biology है दोस्तों हमारे शरीर में जो reproductive cell रहता है न मेल्स में जो sperm females में एक उसमें आपको केवल 23 chromosomes मिलेगा ठीक है वेरास बाकी जितने somatic cell से उसमें two pair of chromosomes that is 46 chromosomes मिल जाएगा ऐसा क्यों है दोस्तों क्योंगी देखिए जब fusion होता है तो एक में 23 है दूसरा में 23 है तो दोनों मिलकर 46 बन जाएगा तो germ cells में या फिर reproductive cells में आपको केवल one set of chromosome मिल जाएगा that is केवल 23 तो somatic क्या है आपको समझ में आ गया अगला है nuclear nuclear मतलब क्या है which is related to nucleus nucleus is a compartment that holds the cells DNA तो basically cell के अंदर एक compartment है दोस्तों nucleus जहाँ पे DNA रहता है और आपको पता है दोस्तों DNA is divided into packages called chromosomes 23% of chromosomes रहता है human beings में ठीक है and it contains all the information needed to form an organism तो basically DNA के अंदर वो सारे information जो एक organism को चाहिए होता है and it's small differences in our DNA that make each of us unique तो basically DNA के अंदर जो छोटे मोटे differences है दोस्तों वो हम सबको unique बनाते हैं अलग-अलग बनाते हैं ऐसा basic biology आपको पता है बस मैं somatic nuclear transfer क्या होता है यह समझाने की कोशिस कर रहा हूं ठीक है now transfer मतलब क्या होता है moving an object from one place to another to make doly researchers isolated a somatic cell from an adult female sheep next they remove the nucleus and all of its DNA from an egg cell so here is the process researchers क्या करते हैं दोस्तों सबसे पहले एक adult female से somatic cell को isolate करते हैं ठीक है फिर उसी female का egg cell से nucleus and all of its DNA को remove करते हैं ठीक है अब देखे एक cell के अंदर nucleus नहीं है अब somatic cell जो isolate किया था उस somatic cell से nucleus को remove करके egg cell में transfer करेंगे समझगे तो basically somatic cell का nucleus अभी transfer हो गया egg cell में और egg cell का nucleus को already remove किया था and after a couple of chemical tweaks the egg cell with its new nucleus was behaving just like a freshly fertilized egg तो basically कुछ हफ्तों के बाद वो जो नया cell है एक fertilized egg जैसा behave करेंगे तो यही process use किया था डोली देशीप को create करने के लिए So I hope आपको समझ में आ गया what is somatic cell nuclear transfer and what is artificial embryo twinning So these are the major types of cloning तो दोस्तों that's it देखें चाइना तो already famous है cloning के लिए चाए वो living organism हो या कोई non living thing हो car, bike, toy, everything आपको coffee मिल जाएगा चाइना से तो आप Chinese researchers ने यह जो super cows गो बनाया है It is really remarkable actually देखा जाएगा तो क्योंकि देखें दोस्तों life time में 1 lakh liter yield मतलब कोई चोटी मोटी बात नहीं है So I hope आपको वीडियो informative लगा होगा Thank you for watching, bye bye, have a nice